आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question हमारे पास क्या गिवन है? हमारे पास एक pressure वर्सेस टेम्परेचर का एक graph प्लॉट किया गया है, एक given mass of a gas का, जिसको हीट किया गया है पॉइंट वन से लेकर पॉइंट टू तक। मतलब ये हमारा पॉइंट वन है और ये पॉइंट टू है। तो वन से लेकर टू तक इसे ले जाया गया ड्यूरिंग द हीटिंग प्रोसेस। तो वॉल्यूम जो हुआ है वन से लेकर टू तक वो बढ़ा है या घटा है या सेम रहा है, वो हमें यहाँ पे बता, बताना है। तो उसके लिए करेंगे क्या हम यहाँ पे, मान लिया आप एट पॉइंट वन pressure मान लिया हमारे पास P वन है, वॉल्यूम we one है, टेम्परेचर T वन है। और एट टू मान लिया हमारे पास ये एट पॉइंट टू pressure मान लिया P टू है, वॉल्यूम मान लिया we to है और टेम्परेचर मान लिया T टू है। तो करेंगे हम यहाँ पे थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन करेंगे एक थोड़ा सा इस तरीके से। मान लिया वन है तो यहाँ पे ऐसा एक लाइन ड्रॉ करेंगे यहाँ पे ओरिजिन तक, सेम टू सेम इसके साथ भी करेंगे, टू के साथ भी करेंगे, ऐसा करते हैं, ड्रॉ करते हैं इसी पॉइंट से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे ऐसे करते करते हम ले जाएंगे कहाँ तक, टू तक। तो क्या बन गया, एक तो पॉइंट हमारा वन हो गया, एक टू हो गया। तो ये दोनों पॉइंट एक स्ट्रेट लाइन में आ गए। ये रे, जो रेड लाइन है मान लिया एक स्ट्रेट लाइन है, और जो ब्लू लाइन है, ब्लू लाइन में हमारा टू पॉइंट सेकंड पॉइंट आता है उस स्ट्रेट लाइन में, सेकंड वाले जो ब्लू लाइन है उसमें। अब दोनों अगर हम स्लोप देखें, अगर स्लोप की बात करें अगर यहाँ पे, तो ब्लू वाले का जो एंगल होगा, ये एंगल मान लिया हो गया हमारा थीटा टू, और जो रेड वाला है, रेड वाले का एंगल मान लिया हमने थीटा वन है। तो यहाँ पे क्या बोल सकते हैं हम कि अगर स्लोप देखें हम रेड वाला लाइन और ब्लू वाला लाइन का, तो स्लोप जो है रेड वाले का वो ज़्यादा है, मतलब स्लोप ऑफ वन की अगर बात करें is greater than slope of किसका, टू का। एंगल ज़्यादा है क्योंकि थीटा टू कम है थीटा वन से, थीटा वन ज़्यादा है थीटा टू से। तो हम क्या लिखेंगे, अगर पॉइंट वन, अगर वन में हमारे पास P और T गिवन है तो क्या करेंगे उसे हम, जो स्ट्रेट लाइन होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, y is equal to क्या होता है, एम एक्स। सिंपल ये होता है, जिसका y इंटरसेप्ट ना हो, मतलब कि उसका y इंटरसेप्ट जीरो हो और वो ओरिजिन से शुरू हो रहा हो, तो इस, इस तरीके से होता है। Y क्या हो जाएगा इस केस में, हमारा pressure हो जाएगा और स्लोप हो जाएगा m, और x क्या हो जाएगा इस केस में, टेम्परेचर हो जाएगा। तो हम P1 T1 और P2 T2 को हम पुट कर सकते हैं, बस स्लोप का वैल्यू चेंज होगा। तो पहले वाले के लिए क्या हो जाएगा, P1 M1 और T1 हो जाएगा, और दूसरे वाले के लिए P2 equal to M two into T two हो जाएगा। तो स्लोप क्या होगा, M one equal to P one upon T one और M two equal to P two upon T two. तो यहाँ पे पुट करेंगे स्लोप वन, वन का स्लोप क्या होगा, P one upon T one is greater than second वाले का स्लोप यानी कि एम टू। एम टू क्या हो जाएगा, P two upon T two. यहाँ से हमें ये कंडीशन आ गया P one upon T one is greater than P two upon T two. तो अब यहाँ से पता लगाएंगे वॉल्यूम के बारे में क्या होगा, क्योंकि आइडियल गैस इक्वेशन से क्या होता है, पी वी इक्वल टू होता है एन आर टी होता है। तो यहाँ से लिख सकते हैं हम P upon T को हम क्या लिख पाएँगे, इसको हम लिख पाएँगे एन आर अपॉन वी लिख पाएँगे। तो इसे यहाँ यूज़ करेंगे तो P one upon T one को हम क्या लिख पाएँगे, इसको लिख पाएँगे N R upon V one is greater than N R upon V two हम लिख पाएँगे। और यहाँ पे एन आर और एन आर कैंसिल हो सकता है यहाँ पे, और इसे रेसिप्रोकल कर देंगे तो वी वन हो जाएगा और साइन चेंज हो जाएगा, V one is less than V two. तो वी टू जो हमारा है मतलब वॉल्यूम बढ़ चुका है। तो ऑप्शन सही कौन सा होगा हमारा, ऑप्शन ये वाला इंक्रीज्ड।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।